आज का प्रेरक प्रसंद, इच्छा पूर्ती एक घने जंगल में एक इच्छा पूर्ती व्रिक्ष था, उसके नीचे बैट कर कोई भी इच्छा करने से वह तुरंत पूरी हो जाती थी यह बात बहुत कम लोग जानते थे क्योंकि उस घने जंगल में जाने की कोई हिम्मत ही नहीं करता था एक बार सयोग से एक थका हुआ व्यापारी उस व्रिक्ष के नीचे आराम करने के लिए बैट गया उसे पता ही नहीं चला कि कब उसकी नींद लग गई जागते ही उसे बहुत भूठ लगी उसने आसपास देखकर सोचा काश कुछ खाने को मिल जाए ततकाल स्वादिष्ट पक्वानों से भरी थाली हवा में तेरती हुई उसके सामने आ गई व्यापारी ने भरपेट खाना खाया और भूठ शान्त होने के बाद सोचने लगा काश कुछ पीने को मिल जाए ततकाल उसके सामने हवा में तेरते हुए अनेक शर्बत आ गए शर्बत पीने के बाद वह आराम से बैट कर सोचने लगा कहीं मैं सपना तो नहीं देख रहा हूँ हवा में से खाना पानी प्रकट होते पहले कभी नहीं देखा नहीं सुना जरूर इस पेर पर कोई भूत रहता है जो मुझे खिला पिला कर बाद में मुझे खा लेगा ऐसा सोचते ही ततकाल उसके सामने एक भूत आया और उसे खा गया शिक्षा इस प्रसंग से आप यह सीख सकते हैं कि हमारा मस्तिश की इच्छा पूर्ती व्रिक्ष है आप जिस चीज की प्रबल कामना करेंगे वह आपको अवश्य मिलेगी अधिकांश लोगों को जीवन में बुरी चीजे इसलिए मिलती हैं क्योंकि वे बुरी चीजों की ही कामना करते हैं इनसान ज्यादातर समय सोचता है कहीं बारिश में भीदने से मैं बीमार नहूं जाओं और वह बीमार हो जाता है इंसान सोचता है मेरी किसमत ही खराब है और उसकी किसमत सचमुच खराब हो जाती है इस तरह आप देखेंगे कि आपका अफचेतन मन इच्छा पूर्ती व्रिक्ष की तरह आपकी इच्छाओं को इमानदारी से पूर्ण करता है इसलिए आपको अपने मस्तिष्क में विचारों को साफधानी से प्रवेश करने की अनुमती देनी चाहिए विचार जादुग की तरह होते हैं जिन्हें बदल कर आप अपना जीवन बदल सकते हैं इसलिए सदा सकारात्मक सोचिए बाहर की दुनिया बिलकुल वैसी है जैसा की हम अंदर से सुचते हैं हमारे विचार ही चीजों को सुन्दर और बदसूरत बनाते हैं पूरा संसार हमारे अंदर समाया हुआ है, बस चरूरत है चीजों को सही रोशनी में रख कर देखने की. आज का दूसरा प्रेरक प्रसंग, चमकीले नीले पत्थर की कीमत. एक शहर में बहुत ही ग्यानी प्रतापी सादू महाराज आये हुए थे, बहुत से दीन दुखी, परिशान लोग उनके पास उनकी कृपा द्रिश्टी पाने है तो आने लगे. ऐसा ही एक दीन दुखी, गरीब आदमी उनके पास आया और सादू महाराज से बोला, महाराज मैं बहुत ही गरीब हूँ, मेरे उपर करजा भी है, मैं बहुत ही परिशान हूँ. मुझ पर कुछ उपकार करें. सादू महाराज ने उसको एक चमकिला नीले रंग का पत्थर दिया और कहा कि यह कीमती पत्थर है, जाओ जितनी कीमत लगवा सको लगवा लो. वो आदमी वहां से चला गया और उसे बेचने के इरादे से अपने जान पहचान वाले एक फल विकरिता के पास गया और उस पत्थर को दिखा कर उसकी कीमत जाननी चाही. फल विकरिता बोला, मुझे लगता है ये नीला शीशा है, महात्मा ने तुम्हें ऐसे ही दे दिया है, हाँ यह सुन्दर और चमकतार दिखता है, तुम मुझे दे दो, इसके मैं तुम्हें एक हजार रुपे दे दूँगा. वो आदमी निराश होकर अपने एक अन्यजान पहचान वाले के पास गया जो कि एक बरतनों का व्यापारी था. उसने उस व्यापारी को भी वो पत्थर दिखाया और उसे बचने के लिए उसकी कीमत जाननी चाही. बर्तनों का व्यापारी बोला, यह पत्थर कोई विशेश रतन है, मैं इसके तुम्हें 10,000 रुपे दे दूँगा वह आदमी सोचने लगा कि इसके कीमत और भी अधिक होगी और यह सोच वो वहां से चला आया उस आदमी ने इस पत्थर को अब एक सुनार को दिखाया, सुनार ने उस पत्थर को ध्यान से देखा और बोला, यह काफी कीमती है, इसके मैं तुम्हें एक लाख रूपे दे दूँगा वो आदमी अब समझ गया था कि यह बहुत अमूल्य है, उसने सोचा क्योंना मैं इसे हीरे के व्यापारी को दिखाऊं, यह सोच वो शहर के सबसे बड़े हीरे के व्यापारी के पास गया उसहब, रे के व्यापारी ने जब वो पत्थर देखा तो देखता रह गया, चौकने वाले भाव उसके चेहरे पर दिखने लगे उसने उस पत्थर को माथे से लगाया और पुछा तुम यह कहा से लाए हो यह तो अमूलिय है, यदी में अपनी पूरी संपती बेच दून तो भी इसकी कीमत नहीं चुका सकता शिक्षा, हम अपने आपको कैसे आपते हैं, क्या हम वो हैं जो राए दूसरे हमारे बारे में बनाते हैं आपकी लाइफ अमूलिय है, आपके जीवन का कोई मोल नहीं लगा सकता आप वो कर सकते हैं जो आप अपने बारे में सोचते हैं कभी भी दूसरों के नेगेटिव कमेंट से अपने आपको कम मता किए उम्मीद करती हूँ कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपके लिए ऐसे ही शांदार वीडियो और लेकर आऊं आप मेरे वीडियो को लाइक और शेयर भी कर सकते हैं जिससे मुझे हौसला मिले खन्यवाद जैहिंद जैवाद